C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का बीसवां और आखिरी सबक।
सबक नंबर 20, AKHRI KADAM, मुसन्निफ डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन, सफ़ा नंबर 125।
आओ बच्चों, आज तुम्हें एक बहुत अच्छे आदमी का हाल सुनाएँ, जिसे उसके जीते जी बहुतेरे लोग बुरा बुरा कहते थे और मरने के बाद भी उसकी नेकी का हाल बस वही जानते हैं जिनके साथ उसने भलाई की थी, और शायद बाज़े तो उनमें से भी भूल गए होंगे। इस नेक आदमी के पास बड़ी दौलत थी, मगर ये उन लोगों में था जो अपने धन दौलत को अपना नहीं समझते, बल्कि अल्लाह मियाँ की अमानत जानते हैं, जो बस इसलिए उनके सुपुर्द की जाती है कि उसे उसके बंदों पर सर्फ करें। खुद उनकी उजरत ये है कि इसमें से ये भी बस मोटा झूठा पहन लें और दाल दलिया खाकर गुजर कर लें। हाँ, तो ये नेक आदमी भी अपनी दौलत से खुद बहुत कम फायदा उठाता था। एक साफ से मगर बहुत छोटे मकान में रहता था। गजी गाड़े के बहुत मामूली कपड़े पहनता था और खाने को क्या बताऊं, कभी चने चाब लिए, कभी मक्का की खलें खा ली। एक वक्त हंडिया चढ़ी तो तीन वक्त के खाने का इंतजाम हो गया। दोस्त अहबाब जिन्हें उसके हाल की खबर थी, तरह तरह से उसे खेल तमाशों में, रंग रलियों में घसीटना चाहते थे, मगर ये हमेशा कुछ न कुछ बहाना करके टाल देता था। आखिर को सबसे बड़ा कंजूस मशहूर हो गया। उसके दोस्त उसे मियाँ मक्खी चूस कहा करते थे। बाज दोस्त उसकी दौलत की वजह से जलते थे। वो उसे और भी छेड़ते और बदनाम करते थे, मगर ये धुन का पक्का था। बराबर छुप छुप कर चुप चुपाते अपनी दौलत से किसी न किसी मुस्तहक की मदद करता ही रहता था। और इस तरह के सीधे हाथ से देता तो उल्टे हाथ को खबर ना होती, और जबान पर जिक्र आने का तो जिक्र ही क्या। न जाने कितनी बेवाएं उसके रुपए से पलती थीं, कितने यतीम उसकी मदद से पढ़ पढ़ कर अच्छे अच्छे कामों से लग गए थे।
कितने मदरसे उसकी सखावत से चल रहे थे। कितने कौमी काम करने वालों को उसने रोटी कपड़े से बेफिक्र कर दिया था और वो यकसुई से अपनी अपनी धुन में लगे हुए थे। कई शिफा खानों में दवा का सारा खर्च उसने अपने सर ले लिया था और हज़ारों दुखी बीमारों को बेजाने उसके रुपए से रोज आराम पहुँचता था। मगर ये मशहूर वही कंजूस मक्खी चूस दुनिया का कुत्ता न अपने काम आए न किसी और के। कोई उस पर हंसता था, कोई खफा होता था, सब उसे बुरा समझते थे।
सफ़ा नंबर 126।
आदमी कितना ही नेक हो, दूसरों के हर दम बुरा कहने से जी दुखता ही है। उसके दिल को भी कभी-कभी बड़ी ठेस लगती थी। झुंझलाता था, आँखों में आँसू भर भर आते थे, मगर फिर सब्र कर लेता था। उसके पास एक खूबसूरत सी किताब थी। चिकना चिकना मोटा कागज, नीले कपड़े की सुबक सी जिल्द, पुश्ते पर सुनहरे हरफों से लिखा हुआ हिसाब अमानत। इस किताब में ये अपना पैसे पैसे का हिसाब लिखा करता था। जिसको कभी कुछ दिया था सब उसमें दर्ज था। कहीं कहीं कैफियत के खाने में बड़ी दिलचस्प बातें लिखी गई थीं। किसी यतीम को पढ़ने के लिए वजीफा दिया है। पंद्रह साल बाद तारीख देकर कैफियत के खाने में दर्ज है। अब अहमदाबाद में डॉक्टर हैं और वहाँ के यतीम खाने के नाजिम। किताबों के एक कारोबार को सख्त परेशानी के ज़माने में दो हज़ार रुपये दिए हैं। कई साल बाद कैफियत के खाने में लिखा है, आज ख़त आया है कि उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक निहायत साफ और सादा ज़बान में लिखवा कर एक लाख नुस्खे तलबा में मुफ्त तकसीम किए हैं। खुदा जज़ाए खैर दे। दिल्ली के एक मदरसे को ऐसे वक्त कि उसका कोई मददगार न था, दस हजार रुपए दिए थे। इंदराज रकम के सामने कैफियत में लिखा था, सालाना रिपोर्ट पढ़ी, हर सूबे में उसकी एक एक शाख कायम हो गई है। इस सूबे में तो गाँव में तालीमी मरकज कायम कर दिए गए हैं। ये काम ना होता तो इस मुल्क में मुसलमानों की तमद्दुनी हस्ती कभी की ख़त्म हो चुकी होती। इसी किस्म के बेशुमार इंदराजात थे।
सफ़ा नंबर 127।
उस किताब को ये अक्सर उठाकर पढ़ने लगता था। खुसूसन जब किसी नादान दोस्त की ज़बान से दिल दुखता तो ज़रूर उस किताब की वर्क गर्दानी की जाती थी। उसे देखकर कभी कभी मुस्कुराता भी था।
उसका इरादा था कि मरते वक्त ये किताब उन लोगों के लिए छोड़ जाऊँगा जो उम्र भर मुझे पहचाने बगैर मेरा दिल दुखाते रहे। इस इरादे से उसे बड़ी तस्कीन होती थी। सौ सुनार की, एक लुहार की। उन्होंने हजार दफा मेरा जी खून किया है। मैं एक दफा उन्हें ऐसा शर्माऊँगा कि बस सर ना उठेगा। ये सोचता था और खुश होता था। होते होते बुढ़ापा आन पहुँचा। बदन जवाब देने लगा। रोज कोई ना कोई बीमारी खड़ी है। एक दफा दिसंबर का महीना था, सख्त बीमार हुआ, बुखार और खांसी। एक दिन, दो दिन, तीसरे दिन सीने में सख्त दर्द शुरू हुआ। कोई दोपहर गफलत रही। होश आया तो सांस लेने में भी तकलीफ होती थी। नमोनिया का हमला था और सख्त हमला। शाम से हालत गैर होने लगी। बार बार गफलत हो जाती। थोड़ी देर को होश आता, फिर गफलत। कोई चार बजे के करीब होश आया तो उसकी समझ में आ गया कि अब वो वक्त आन पहुँचा है जो सबके लिए आता है और जिससे कोई भागकर बच नहीं सकता। चारपाई के पास ही मेज पर वो नीली खूबसूरत किताब हिसाब अमानत रखी थी, जिसे अभी बीमारी में भी दो दिन पहले उठाकर वो पढ़ चुका था। चंद लम्हे उसकी तरफ गौर से देखा, आँखों से आँसू बहने लगे, ऐसे कि थमते ही ना थे। किताब की तरफ हाथ बढ़ाकर उसे उठाना चाहा। कई मर्तबा की कोशिश में उसे मुश्किल से उठा पाया। फिर कुछ सोच में पड़ गया। ये अजीमुश्शान घड़ी और ये छोटा ख्याल, उनको शर्मा कर तुझे क्या मिलेगा? तू अपने काम से काम चला, अपने काम से काम। मंजिल आ पहुँची, Aakhiri Kadam क्यों डगमगाए?
सफ़ा नंबर 128।
दोनों हाथों में किताब थामी, हाथ थरथरा रहे थे, जैसे कोई बहुत बड़ा बोझ उठाया हो। बड़ी मुश्किल से तकिए पर से सर भी कुछ उठाया और नातवां जिस्म की सारी आखिरी कुव्वत सर्फ करके किताब को उस पास वाली बड़ी अंगीठी में फेंक दिया, जिसमें कोई ढाई बजे नौकर ने बहुत से कोयले डाले थे और मियाँ को सोता जानकर दूसरे कमरे में जाकर सो गया था। किताब जलने लगी। उसकी नजर उसी पर जमी थी। जिल्द के जलने में देर लगी, फिर अंदर के कागजों में आग लगी तो एक शोला उठा। उसकी रोशनी में उसके होठों पर एक खफीफ सी मुस्कुराहट दिखाई दी और चेहरे पर अजीब इत्मीनान। उधर मुअज़्ज़िन ने अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूल अल्लाह कहा।
और नेकियों के इस कारवां सालार की रिसालत के ऐलान के साथ ही उसकी उम्मत के इस नेक राह रू ने हमेशा के लिए आँखें मूंद लीं।
सफ़ा नंबर एक सौ उनतीस। मानी याद कीजिए।
बुह तेरे,
बहुत सारे।
सुपुर्द करना,
हवाले करना।
उजरत,
बदला, मुआवजा।
मोटा झूठना,
बहुत मामूली, जो सस्ता हो।
दाल दलिया,
मामूली खाना।
गुजर करना,
मामूली तरीके से ज़िंदगी गुजारना।
गजी गाढ़े,
एक किस्म का मामूली मोटा कपड़ा।
खीलें,
खील की जमा, भुना हुआ अनाज जो चटख कर फूल गया हो।
अहबाब,
साथी, दोस्त।
रंग रलियाँ,
ऐशो इशरत।
धुन का पक्का होना मुहावरा,
इरादे का पक्का होना।
मक्खी चूस,
बहुत ही कंजूस।
चुप चुपाते,
खामोशी के साथ छुपकर किसी को बताए बगैर।
मुस्तहिक,
ज़रूरतमंद, हकदार।
सखावत,
दूसरों पर ज़्यादा खर्च करना, दरिया दिली।
कौमी काम,
कौम की भलाई के काम।
यकसुई से,
बहुत तवज्जो के साथ इत्मीनान।
सर लेना,
जिम्मे लेना।
खफा,
नाराज़।
ठेस लगना,
दुख पहुंचना।
सुबक,
नाजुक, हल्की। सफ़ा नंबर 130।
पुश्ते,
वो चमड़ाया कपड़ा जिसमें किताब के पुट्ठे जोड़े जाते हैं।
दर्ज,
लिखा हुआ।
कैफियत,
तफसील, हालत।
नाजिम,
इंतज़ाम करने वाला, मुंतज़िम।
नुस्खा,
मुराद किताब।
जज़ाए खैर, दुआए कलमा,
अच्छा बदला।
इंदराज,
दर्ज किया हुआ।
शाख,
ब्रांच, किसी बड़े इदारे का छोटा हिस्सा जो उसी नाम से किसी दूसरी जगह कायम हो।
तमद्दुनी हस्ती,
तहजीबी पहचान।
वर्क गर्दानी,
वर्क पलटना।
सौ सुनार की एक लोहार की कहावत,
वो एक बड़ी बात जो सौ छोटी छोटी बातों पर भारी पड़े।
हजार दफा,
कई बार।
जी खून करना मुहावरा,
सख्त तकलीफ पहुंचाना।
गफलत,
बेहोशी जैसी हालत।
हालत गैर होना मुहावरा,
हाल खराब होना।
अजीम शान,
बड़ी शान वाला।
नातवां,
कमज़ोर।
खफीफ,
हल्की।
अशहदु अन्ना मोहम्मदुर रसूल अल्लाह।
मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं।
मुअज़्ज़न,
अजान देने वाला,
कारवां सालार,
काफिले का सरदार,
रिसालत,
रसूल होना, वो कौम जो किसी रसूल की पैरवी करे।
उम्मत।
सफ़ा नंबर एक सौ इकतीस।
सोचिए और बताइए।
एक, नेक आदमी में क्या खूबियाँ थीं?
दो, लोग उस नेक आदमी को बुरा क्यों कहते थे?
तीन, बाज़ लोग उसकी दौलत से क्यों जलते थे?
चार, वो नेक आदमी अपनी दौलत किन कामों पर खर्च करता था?
पाँच, वो सीधे हाथ से देता तो उल्टे हाथ को खबर ना होती। इस जुमले का क्या मतलब है?
छह, नेक आदमी की हिसाब अमानत में क्या दर्ज था?
सात, लोगों की बातों से तंग आकर नेक आदमी क्या करता था?
आठ, नेक आदमी का इरादा क्या था?
नौ, नेक आदमी ने आखिरी वक्त में अपने इरादे पर अमल क्यों नहीं किया?
इस सबक में लफ्ज अमानतदार आया है, जिसके मानी है अमानत रखने वाला। यहाँ दिए हुए लफ्जों के आगे दार लगाकर लफ्ज बनाइए।
दम,
समझ,
शान,
इज्जत,
खबर,
तरफ,
वफा,
हवा,
जान।
खार।
सफ़ा नंबर एक सौ बत्तीस।
यहाँ दिए हुए मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
धुन का पक्का होना,
ठेस लगना,
जी खून होना,
सर न उठना।
हालत गैर होना।
लिखिए।
नेक आदमी की कहानी अपने लफ्ज़ों में लिखिए। इस कहानी का कोई नया उन्वान लिखिए।
गौर करने की बात।
इस नेक आदमी के पास बड़ी दौलत थी, मगर ये उन लोगों में था जो अपनी धन दौलत को अपना नहीं समझते, बल्कि अल्लाह मियाँ की अमानत जानते हैं, जो बस इसलिए उनके सुपुर्द की जाती है कि उसे उसके बंदों पर सर्फ करें। खुद उनकी उजरत ये है कि उसमें से ये भी बस मोटा झोंटा पहन लें और दाल दलिया खाकर गुजर कर लें।
इस इबारत में मुसन्निफ ने नेक लोगों की कितनी अच्छी तारीफ की है कि वो नेक लोग जिन्हें अल्लाह ने दौलत दी है, मगरूर और घमंडी नहीं होते, बल्कि अपनी दौलत को ज़रूरतमंदों पर खर्च करने के लिए अल्लाह की अमानत समझते हैं और ख़ुद सादा ज़िंदगी गुजारते हैं।
आओ आज तुम्हें एक बहुत अच्छे आदमी का हाल सुनाएं, जिसे उसके जीते जी भतेरे लोग बुरा बुरा कहते थे। ये आपके सबक का पहला जुमला है। इस जुमले में लफ्ज़ बुरा दो बार एक साथ आया है। लफ्ज़ के दो बार एक साथ आने को तकरार कहते हैं, जैसे साथ साथ बैठना, बार बार कहना, मज़े मज़े की बातें वगैरह।
Apni Zaban भाग एक का बीसवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसी के साथ ये किताब भी यहाँ ख़त्म हुई। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.